Hello friends, welcome to golden career. IBPS PO के interview classes चल रही हैं। एक और नया टॉपिक हम लेकर आ गए हैं। अगर आपने interview क्लासेस अभी तक ज्वाइन नहीं की हुई हैं तो interview क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप ये वीडियो जो है पूरी की पूरी देख पाएँ। और अगर आपने interview क्लासेस ज्वाइन कर ली हैं तो अपना अकाउंट लॉगिन करके वीडियो देखिए, आपको ये इंट्रो पार्ट भी नहीं सुनना पड़ेगा, साथ ही आप जो है पूरी वीडियोज़ वहाँ पर देख पाएंगे। तो interview क्लासेस ज्वाइन करिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, अस्सी से ज़्यादा मार्क्स आप इजी स्कोर कर पाएंगे। अगर रिव्यू देख रहे हैं हमारे interview क्लास के तो यहाँ पॉज करके आप देख सकते हैं। एंड जब आप एक बार interview क्लास ज्वाइन करके लॉगिन करते हैं तो आईबीपीएस की interview के लिए लॉगिन करेंगे तो देखिए वीडियोस ऑलरेडी अपडेटेड हैं, सारे वीडियोस अपडेट कर दिए गए हैं। इस तरह करके आप हिंदी लैंग्वेज में देख सकते हैं। और यहाँ पर आप जब इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो इंग्लिश में वीडियोस दिखेंगे। यहाँ से आप डेली न्यूज़पेपर एक्सेस कर सकते हैं हिंदी और इंग्लिश में, करंट अफेयर्स। और इसी तरह पीडीएफ सेक्शन में जाएंगे तो interview के लिए बहुत सारी देखिए पीडीएफ दी गई हैं जो पर्टिकुलरली interview के लिए हैं, इनको भी आप जरूर पढ़िए। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में interview क्लास ज्वाइन करने का लिंक चेक करिएगा। एंड कोई डाउट है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। ठीक है, स्टार्ट करें बैंक रेट से। बैंक रेट, अब देखो बैंक रेट क्या होता है। बेसिकली आ, क्या होता है, रिजर्व बैंक, मतलब आप ये मानिए कि reserve bank of India commercial banks को लोन जो देता है जिस रेट पे, उस रेट को हम बोलते हैं आरबीआई जिस रेट पर कॉमर्शियल बैंक्स को लोन देता है या पब, जो भी कॉमर्शियल बैंक्स हैं उनको जो लोन देता है उस रेट को हम बोलते हैं बेस रेट। ठीक है, अब ये जो बैंक रेट होता है, चलिए एक एग्जांपल देके आपको समझाते हैं। ठीक है, एक कंपनी है ए, एक कंपनी बी, एक कंपनी सी, ये एक बैंक है। ठीक है, ये लोग बैंक के पास लोन लेने को आए। ठीक है, अब बैंक के पास जो पैसा है उस हिसाब से बैंक लोन देगी। बैंक के पास पैसा था, बैंक ने ए को लोन दे दिया, बैंक ने बी को भी लोन दे दिया, लेकिन जब सी को लोन देने की बारी आई तो बैंक ने देखा यार अब तो हमारे पास पैसा बचा नहीं है, इसको लोन देना है फोर थाउजेंड करोड़ का। तो बैंक क्या करेगी, bank reserve bank of India से बोलेगी कि सर हमारे पास पैसा नहीं है, हमें पैसा चाहिए लोन देने के लिए। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया मना करेगी नहीं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करेगी, बोलेगी ठीक है आप हमसे लोन ले लो। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये चार हज़ार करोड़ रुपए बैंक को दे देगी और बैंक क्या करेगी, जो भी सी कंपनी थी उसको फाइनेंस कर देगी। अब reserve bank of India free में तो पैसा देगी नहीं, उसके लिए चार्ज करेगी। तो जो भी इंटरेस्ट रेट आरबीआई जो है लेगी उसे हम बोलेंगे बैंक रेट। कितनी इंटरेस्ट रेट है मैं अभी इस वीडियो में बता नहीं रहा हूं, ठीक है, वो आ, आपको खुद से पढ़ लेना या फिर हम एक पीडीएफ तो अकाउंट में प्रोवाइड करेंगे ही जो लास्ट में कि अपडेटेड लिस्ट क्या है, क्योंकि रेट चेंज होते रहते हैं, अभी कब चेंज होंगे, कब interview होता है, कुछ क्लियर नहीं है।
तो इस रेट को हम क्या बोलते हैं, बैंक रेट। अब देखो जो बैंक रेट होता है इससे आरबीआई जो है इन्फ्लेशन को भी कंट्रोल करने का काम करती है। क्यों? आ, अभी ऐसा हुआ कि अगर आरबीआई बहुत ज़्यादा पैसा बैंक्स को दे दे रही है तो बैंक्स क्या करेंगे, सबको लोन बांटेंगे, लो भाई तुम भी ले जाओ, लो भाई तुम भी ले जाओ, लो भाई तुम भी ले जाओ। आरबीआई कह रही है चलो हम एक परसेंट पे लोन दे रहे हैं, एक परसेंट पे हम जो है तुमको लोन दे देंगे। तो सब लोग जितने भी लोग हैं बैंक सबको पैसा बांटेगी, जितने ज़्यादा पैसा बैंक मार्केट में बांटेगी उतने ज़्यादा मार्केट में पैसा बढ़ जाएगा। और मार्केट में जितना ज़्यादा पैसा होगा, पैसे की जितनी ज़्यादा लिक्विडिटी होगी, लिक्विडिटी का मतलब क्या है, अगर इंटरव्यू पूछे भाई लिक्विडिटी से आपका मतलब क्या है, मनी लिक्विडिटी मार्केट में इसका मतलब क्या है, मतलब यह है कितनी आसानी से पैसा अवेलेबल है। अगर बहुत आसानी से मार्केट में पैसा अवेलेबल है तो लिक्विडिटी हाई हुई, अगर पैसा इतनी आसानी से मार्केट में नहीं मिल पा रहा है तो लिक्विडिटी कम हुई पैसे की, ठीक है। तो अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अगर एक ही परसेंट इंटरेस्ट पे देगा तो बैंक कहेगी अरे वाह एक परसेंट मिल रहा है, एक परसेंट हमारा प्रॉफिट हो गया, दो परसेंट पे लोन बांटने में लग गई। अब दो परसेंट पे लोन मिल रहा है तो लोग कहेंगे अरे यार बड़ा सस्ता लोन मिल रहा है, फटाफट ले लेते हैं। तो इस तरह से आरबीआई इस टूल का यूज़ करता है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए भी, ठीक है। आरबीआई क्या करेगा, बोलेगा नहीं नहीं चार परसेंट से कम में नहीं मिलेगा, पाँच परसेंट से कम में नहीं मिलेगा। तो बैंक कहेगी अच्छा पाँच परसेंट में मिल रहा है, बोलेगी भाई हम सात परसेंट पे लोन देंगे। अब लोग कहेंगे अरे नहीं यार सात परसेंट तो ज़्यादा है भाई, इतने में हम लोन नहीं लेंगे, हमारा नुकसान हो जाएगा, चार परसेंट तो तीन परसेंट तो हमें इंटरेस्ट मिलता है जो पैसा मेरा जमा है, ठीक है। तो लोग लोन लेने से बचेंगे। तो इस तरह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करता है, पैसे को कंट्रोल करता है मार्केट में। अब जो भी ये बैंक रेट होता है, इस रेट पे जो भी बैंक्स लोन लेती हैं रिजर्व बैंक से, ये विदाउट सिक्योरिटी होता है, विदाउट सिक्योरिटी होता है, ठीक है। किसी भी तरह की इसमें सिक्योरिटी की जरूरत नहीं होती है। रेपो रेट क्या होता है, अब देखो repo rate bank rate similar होते हैं, ठीक है। यहीं पर मैं क्लियर कर दे रहा हूं, जस्ट मिनट में इंक चेंज कर लूं, आपको समझ में आएगा। रेपो रेट, रेपो रेट भी वो रेट होता है कि जिस रेट से bank reserve bank of India से लोन लेती है। जो अभी मैंने रिजर्व जो अभी मैंने बैंक रेट में बताया वही रेपो रेट भी है, लेकिन इसमें एक फ़र्क है कि बैंक रेट तो विदाउट सिक्योरिटी मिलता है, लेकिन जो आपको रेपो रेट मिलेगा ये जो बैंक्स के पास सरप्लस गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होंगी, surplus government securities, government securities क्या होती हैं मैं आपको बता दूंगा, चलिए ठीक है एक वीडियो में। जो बैंक के पास सरप्लस गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होंगी वो आरबीआई को देनी पड़ेंगी, ठीक है। रिजर्व बैंक कहता है ठीक है आपको लोन चाहिए हम दे रहे हैं, लेकिन हमें कोई कोलेटरल चाहिए, आप हमें कोई कोलेटरल दो हम आपको पैसा दे देंगे। तो बैंक क्या देखेगी, बैंक देखेगी हमारे पास जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज सरप्लस में है जो एक्स्ट्रा पड़ी हुई हैं वो हम आरबीआई को दे देते हैं। आरबीआई कहता है ठीक है आप हमसे लोन ले लो फिर। तो इस तरह से ये लोन मिलता है और ये जो लोन होता है ये शॉर्ट टर्म के लिए होता है। रेपो रेट जो होता है वो शॉर्ट टर्म के लिए होता है। शॉर्ट टर्म मैं लिख दे रहा हूं। अब बैंक इंटरव्यू में पूछ लिया अच्छा शॉर्ट टर्म के लिए कितने टर्म के लिए, तो अप टू 14 डेज या 2 वीक्स आप बोल सकते हैं, ठीक है। 14 दिन के अंदर अंदर बैंक को वो पैसा जो रिजर्व बैंक से उधार लिया है वापस करना होगा। कोलेटरल रखा जाता है, उसके बदले में एक एग्रीमेंट होता है कि पैसे जैसे ही बैंक के पास आ जाएंगे bank reserve bank of India को वो पैसा।